नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज पोस्ट ऑफिस से हमारा जो ये नया atm card है जो बैंक ने हमें भेजा है वो हमारे पास आ चुका है और इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे इस atm card को एक्टिवेट कर सकते हैं और इसमें जो चार अंक वाला नया पिन है वो कैसे सेट कर सकते हैं। फ़िलहाल ये जो कार्ड है वो एक्टिवेट नहीं है, हमें इसे एटीएम में चलकर एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो चलिए आज मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि इस कार्ड को एक्टिवेट कैसे किया जाता है और इसमें पिन कैसे सेट किया जाता है। ठीक है, अब सीधे चलते हैं एटीएम पर। एटीएम में जाने से पहले आप ध्यान दें कि आप अपने साथ अकाउंट नंबर और जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है वो अपने साथ लेके चलिए ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। दोस्तों अभी हम एटीएम पर आ चुके हैं, अब सीधे अंदर चलते हैं और अपने जो atm card है उसे एक्टिवेट करते हैं। दोस्तों अब यहाँ से वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि कोई परेशानी ना हो। सबसे पहले अपना जो atm card है उसे इस तरह से पकड़ेंगे और एटीएम मशीन में डाल देंगे। अभी atm card को यहीं पे ही रहने देंगे और बाहर नहीं निकालेंगे। अभी एक दो सेकंड में प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले हम भाषा चुनेंगे, जैसे कि मैं इंग्लिश पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद pin generation जो लिखा है उस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे आपका जो बैंक का अकाउंट नंबर है उस अकाउंट नंबर को आप यहाँ पे डाल दीजिए। अकाउंट नंबर डालने के बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए। अभी आपके बैंक अकाउंट के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर को आप यहाँ पे डाल दीजिए और यहाँ पे प्रेस if correct पर क्लिक कीजिए। दोस्तों इतना प्रोसेस हो जाने के बाद यहाँ पे आपको दो तीन सेकंड के लिए वेट करना है। यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन कंप्लीट दिखाएगा और अभी आपके मोबाइल नंबर पर बैंक के तरफ से एक मैसेज आएगा जिसमें कि आपका atm card का जो चार अंक वाला पिन होता है वो लिखा रहता है। लेकिन इस पिन को आप सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल कर सकते हैं, दूसरी बार से ये काम नहीं करेगा। इसीलिए 24 घंटे के अंदर अंदर यानी कि एक दिन के अंदर अंदर आपको इस पिन को चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए इस पिन को भी चेंज कर लेते हैं। तो इसके लिए अपने कार्ड को कुछ इस तरह से एटीएम में डालेंगे। अभी जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। अभी यहाँ आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आपको बस एक दो सेकंड के लिए वेट करना है। अभी यहाँ पे आपको दिखाएगा प्लीज़ सिलेक्ट your language, यानी कि अपनी भाषा को चुनिए। तो हम यहाँ इंग्लिश पर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, उनमें से आपको जो बैंकिंग लिखा है उस पर क्लिक करना है। अभी हमें तो पिन चेंज करना है तो हम यहाँ पे पिन चेंज पर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पे आपको 10 से लेकर 99 के बीच में कोई भी एक संख्या को डाल देना है, जैसे कि मैं 53 ये डाल देता हूँ। अभी येस पर क्लिक कर देंगे। अभी हमें जो मैसेज मिला था उसमें जो पिन लिखा था चार अंक वाला, उस पिन को हमें यहाँ पे डाल देना है। ठीक है, डाल देते हैं। तो अभी आपको जो भी चार अंक का नया पिन रखना है उस नंबर को यहाँ पे डाल दीजिए और उस नंबर को आप याद रखिए या फिर कहीं पे लिख लीजिए। अभी यहाँ दिखाएगा री एंटर your new pin, यानी कि जो नया पिन आप सेट किए हैं उसे यहाँ पे फिर से डाल देना है।
उसके बाद आपको एक सेकंड के लिए वेट करना है। अभी यहाँ आपको ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल दिखाएगा, यानी कि अपना जो पिन है वो चेंज हो चुका है। अभी एटीएम से अपना जो कार्ड है उसे निकाल के रख लेना है। दोस्तों अभी हमारे जो कार्ड है वो पूरी तरह से एक्टिवेट हो चुका है। दोस्तों ऐसे ही जानकारी वीडियो आगे देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।